नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। स्कूलों में छुट्टी को लेकर शिक्षा विभाग ने सातवें दिन वापस लिया आदेश। Aditya L1 का पृथ्वी से जुड़ा दूसरा अभ्यास हुआ सफलतापूर्वक पूरा। Super-30 के संस्थापक Anand kumar का शो लॉन्च। एक क्लिक में मिलेगी Bipress के अधिकारियों की जानकारी। Rohit Sharma ऐसा करने वाले बने दुनिया के मात्र दूसरे बल्लेबाज। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। स्कूलों में छुट्टी को लेकर शिक्षा विभाग ने सातवें दिन वापस लिया आदेश। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सरकारी स्कूलों में पहले से घोषित अवकाशों की जगह रक्षाबंधन समेत कई छुट्टियों को खत्म करने संबंधी अपने आदेश को बीते दिन वापस ले लिया गया है। बता दें कि विभाग की ओर से 29 अगस्त को जारी छुट्टियों के संबंधित आदेश को रद्द कर दिया गया है। मालूम हो कि विभाग की ओर से 29 अगस्त को आदेश जारी कर रक्षाबंधन, तीज, जन्माष्टमी और जितिया जैसे पर्व की छुट्टियों को रद्द कर दिया गया था, जिसके बाद इस आदेश के खिलाफ शिक्षक संघ के द्वारा जमकर विरोध किया गया। इसको देखते हुए विभाग की ओर से बीते दिन आदेश जारी कर यह स्पष्ट कर दिया गया है कि 29 अगस्त को प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में छुट्टियां संबंधित आदेश को निरस्त कर दिया गया है। मालूम हो कि 29 अगस्त को जारी आदेश के तहत अब दिसंबर तक मात्र 11 छुट्टियां होनी थी, जिनमें 3 रविवार भी शामिल थे। एक क्लिक में मिलेगी Bihar प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों की जानकारी। सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा Bipress यानी कि Bihar प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों की निजी संचिका तैयार की जा रही है, जिसमें Bipress अधिकारियों के सरकारी सेवा में आने के बाद से लेकर उनसे जुड़ी सभी जानकारियां उपलब्ध होंगी। इसमें उनके नौकरी में योगदान देने से लेकर उनके द्वारा की गई विदेश यात्राओं तक की जानकारी उपलब्ध होगी। बता दें कि विभाग द्वारा जारी निर्देश के अनुसार अधिकारियों की निजी संचिका में अधिकारियों का नियुक्ति पत्र, सेवा की संपुष्टि, सेवा प्रारंभ से अब तक सभी पदस्थापन स्थल की जानकारी, स्थानांतरण, प्रभार ग्रहण व प्रभार त्याग, प्रोन्नति, एसपी का लाभ, उपयोग की गई सभी प्रकार की छुट्टियां, विदेश व हज यात्रा, विवाह, अग्रिम मोटरसाइकिल मरम्मत और अग्रिम मोटर कार इत्यादि की जानकारी अंकित की जाएगी। Aditya L1 का पृथ्वी से जुड़ा दूसरा अभ्यास हुआ सफलतापूर्वक पूरा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर यह जानकारी दी गई है कि भारत के पहले सौर मिशन Aditya L1 अंतरिक्ष यान के द्वारा पृथ्वी से जुड़े दूसरे अभ्यास को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया गया है। बता दें कि इसरो के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि Aditya L1 mission दूसरा अर्थ बाउंड पैंतरेबाजी इंस्ट्रैक बेंगलुरु से सफलतापूर्वक निष्पादित किया गया है। इस ऑपरेशन के दौरान मॉरिशस, बेंगलुरु और पोर्ट ब्लेयर में I S T R A C या इसरो के ग्राउंड स्टेशनों ने उपग्रह को ट्रैक किया। प्राप्त की गई नई कक्षा दो सौ बिरासी किलोमीटर गुना चालीस हजार दो सौ पच्चीस किलोमीटर है। अगला युद्धाभ्यास 10 सितंबर 2023 को लगभग 2:30 बजे के लिए निर्धारित है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देश के पहले सौर मिशन Aditya L1 की लॉन्चिंग इसरो के द्वारा बीते शनिवार को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से की गई थी।
Bihar की राजधानी में ऑटो चालकों की हड़ताल, यात्री परेशान। ऑटो स्टैंड हटाने से नाराज ऑटो चालकों के द्वारा पिछले चार दिनों से पटना जंक्शन गोलंबर से पटना पूर्वी क्षेत्र के बीच हड़ताल किया जा रहा। वहीं आज उनके समर्थन में ऑटो रिक्शा यूनियन के द्वारा संयुक्त मोर्चा बनाकर ऑटो और ई रिक्शा चालक संघ के द्वारा एक दिवसीय हड़ताल किया गया है। ऐसे में इस हड़ताल का असर सड़कों पर सुबह से ही देखने को मिल रहा है। लोगों को ऑटो न मिलने की वजह से काफी दूर तक पैदल यात्रा करना पड़ रहा। ऑटो रिक्शा चालक संघ के अध्यक्ष पप्पू यादव के अनुसार सरकार और प्रशासन की ओर से ऑटो चालकों को प्रताड़ित किया जा रहा है। स्टैंड हटा देने से उनकी रोजी रोटी पर असर हुआ है। Delhi जाने वाली इन ट्रेनों के परिचालन में हुआ बदलाव। Delhi में 8 से 10 सितंबर तक जी बीस की बैठक होने वाली है। ऐसे में Delhi जाने वाली 200 से अधिक ट्रेनों के परिचालन में बदलाव किया गया है। तो वहीं कई ट्रेनें ऐसे भी हैं जिन्हें 8 से 11 सितंबर तक रद्द कर दिया गया है। बता दें कि जिन ट्रेनों के परिचालन में बदलाव किया गया है उनमें पटना नई Delhi संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस आठ और नौ सितंबर को नई Delhi जंक्शन के बजाय आनंद विहार टर्मिनल तक ही जाएगी और वहीं से पटना के लिए खुलेगी। इसके अलावा जयनगर नई Delhi स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस और मालदा टाउन नई Delhi एक्सप्रेस को Delhi जंक्शन, जबकि दरभंगा नई Delhi संपर्क क्रांति एक्सप्रेस दो दिन तक आनंद विहार टर्मिनल तक जाएगी। आठ से दस सितंबर तक नई Delhi स्टेशन पर टर्मिनेट होने वाली पंद्रह ट्रेनें जो आनंद विहार, गाजियाबाद, साहिबाबाद और सराय काले खान से संचालित होगी, उनके टर्मिनल को बदल दिया गया है। गोदाम से भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्करों के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला Bihar की राजधानी पटना के पटना सिटी के बाईपास थाना क्षेत्र के इंद्रलोक मोहल्ले में स्थित एक गोदाम का है, जहाँ गुप्त सूचना के आधार पर उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा गोदाम में छापेमारी करते हुए एक हजार तीन सौ बिरानवे बोतल नकली शराब बरामद किया गया है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान रोहित कुमार के रूप में की गई है। ट्रेनों की सफाई को लेकर रेलवे का नया प्लान। कई बार यात्रियों को ट्रेनों में गंदगी के कारण काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में अब रेलवे की ओर से ट्रेनों की सफाई को लेकर एक नया प्लान बनाया गया है, जिसके तहत अब गंगा के पानी से सफर करने के लिए ट्रेनों को धोने का काम किया जाएगा। इसको लेकर मालदा डिवीजन की ओर से नोटिफाई कर दिया गया है और इसके लिए टेंडर की भी प्रक्रिया अपनाई जा रही है। वहीं जैसे ही एजेंसी का चयन किया जाता है वैसे ही इस काम की शुरुआत कर दी जाएगी। बता दें कि गंगा से पानी आने के लिए रेलवे की ओर से बाकायदा अपनी जमीन का इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें लगभग पंद्रह करोड़ रुपए खर्च आने की संभावना जताई गई है। ऐसा होने से पानी की दिक्कत भी दूर होगी। Super-30 के संस्थापक Anand kumar का शो लॉन्च। आज शिक्षक दिवस के मौके पर Super-30 के संस्थापक Anand kumar का एक शो निजी चैनल के माध्यम से रात के साढ़े आठ बजे लॉन्च किया जाने वाला है, जिसके जरिए Anand kumar बच्चों से सीधे तौर पर जुड़ेंगे और बच्चों से बातचीत कर उनकी समस्या का निदान करेंगे। मालूम हो कि शो का पहला एपिसोड आत्महत्या के बढ़ते मामलों पर केंद्रित होगा। इस शो का नाम the Anand kumar show है। इस शो में Anand kumar विशेषज्ञों से भी बातचीत करेंगे और बच्चों से जुड़ी समस्याओं का हल ढूंढेंगे।
वहीं Anand kumar कई मुद्दों पर बातचीत के अलावा हर कार्यक्रम के अंत में एक आनंद मंत्र भी देंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Anand kumar के योगदान को देखते हुए उनके नाम पर एक फिल्म Super-30 भी बनाई गई है। Bihar में मेमोरियल स्मारक बनाएगा पटना पुलिस मुख्यालय। पुलिस मुख्यालय के एडीजी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Bihar पुलिस मुख्यालय के द्वारा शहीद पुलिस जवानों की याद में Bihar की राजधानी पटना में एक मेमोरियल स्मारक बनाया जाएगा। इसके लिए गृह विभाग से जमीन उपलब्ध कराने की मांग करने की तैयारी चल रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar से पहले देश में ऐसे 10 राज्य हैं जहां मेमोरियल स्मारक का निर्माण करवाया गया है, जिनमें कोलकाता, Delhi, मुंबई, हैदराबाद, राजस्थान, कर्नाटक, उड़ीसा, जम्मू, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के नाम शामिल है। एडीजी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह एक ऐसा स्थान होगा जहां आम लोग भी जाकर शहीद पुलिस जवानों को श्रद्धा सुमन अर्पित कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि 21 अक्टूबर को पुलिस संगठन के बलिदानी वीरों के स्मरण में पुलिस स्मरण दिवस मनाया जाएगा। शिक्षक दिवस पर Bihar के 20 टीचर हुए पुरस्कृत। आज शिक्षक दिवस के मौके पर Bihar सरकार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा राज्य में शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने वाले 20 शिक्षकों को राजकीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और 15,000 रुपए चेक दिए गए हैं। बता दें कि इस कार्यक्रम की अध्यक्षता शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा की गई। वहीं इस कार्यक्रम का आयोजन आज Bihar की राजधानी पटना में स्थित श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में आयोजित किया गया था। बता दें कि जिन 20 शिक्षकों को सम्मानित किया गया है उनमें स्वर्णलता, अर्जुन कुमार शाह, संगीता कुमारी, राजीव कुमार, प्रभारी प्रधान शिक्षक पुष्पा कुमारी, मनीष कुमार, प्रधान शिक्षक कौशल किशोर, उमेश कुमार यादव, प्राचार्य मोहम्मद सफुज्जमा, अनिल कुमार, संजय कुमार, पूनम कुमारी, प्रधान शिक्षक संजय पोद्दार, प्राचार्य पूनम सिन्हा, प्राचार्य सुबीर बनर्जी, नीतू शाही, वैद्यनाथ रजक, अनूप निरंजन, प्राचार्य सुरेश कुमार सिंह और प्रियंका कुमारी के नाम शामिल हैं। Patna University में लगा सीएम नीतीश को प्रधानमंत्री बनाने का नारा। आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जब शिक्षक दिवस के अवसर पर Patna University में एक उद्घाटन कार्यक्रम के दौरान सभी को संबोधित करते हुए अपने पुराने दिनों की बात की जा रही थी और सीएम बनने के बाद इस यूनिवर्सिटी के लिए सरकार की ओर से दिए जा रहे मदद और आगे की राशि भी प्रदान करने की बात कह रहे थे। उस दौरान Patna University के विद्यार्थियों के द्वारा सीएम नीतीश कुमार को लेकर नारेबाजी करते हुए कहा गया कि देश का पीएम कैसा हो, नीतीश कुमार जैसा हो। हालांकि इसके बाद सीएम नीतीश के द्वारा हल्की फटकार लगाकर सभी को शांत रहने का निर्देश दिया गया। उन्होंने कहा कि फालतू बात का ही करता है, जो कह रहे हैं उसको सुनो चुपचाप, यही काम आएगा। जिसके बाद सभी विद्यार्थी शांत हो गए। शिक्षा मंत्री ने सुधारात्मक कार्रवाई को लेकर कहा ये आज शिक्षक दिवस के अवसर पर कृष्ण मेमोरियल हॉल में शिक्षा विभाग की ओर से आयोजित कार्यक्रम में सभी को संबोधित करते हुए सुधारात्मक कार्रवाई को लेकर प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा अपना बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि शिक्षा को लेकर सुधार अति आवश्यक है, लेकिन किसी तरह शिक्षक को परेशान किया जाए तो उस पर ध्यान दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि निरीक्षण हो, निरीक्षण के पक्ष में हो, लेकिन निरीक्षण हर समय सुधारात्मक होना चाहिए, निंदात्मक नहीं। निरीक्षण के क्रम में पदानुक्रम का ख्याल रखा जाए। हड़बड़ी में निर्णय लेने से कई तरह की खामियां निकलती है, सरकार की किरकिरी होती है, इसलिए इस बात का ख्याल रखें कि हड़बड़ी में निर्णय न लें। बता दें कि इन दिनों शिक्षा को लेकर विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिससे शिक्षकों के बीच आक्रोश का माहौल बन गया है।
इंडिया ब्लॉक की पहली समन्वय समिति की बैठक इस दिन। इंडिया गठबंधन की पहली समन्वय समिति की बैठक नई Delhi में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी प्रमुख शरद पवार के राष्ट्रीय आवास पर 13 सितंबर को होने वाली है। मालूम हो कि पिछले हफ्ते में शुरुआत में इंडिया ब्लॉक में पहले से ही उन्नीस सदस्यीय अभियान समिति में दो और सदस्यों को शामिल किया गया था, जिसके बाद अब इंडिया ब्लॉक में कुल इक्कीस सदस्य हो चुके हैं। इंडिया गठबंधन ने अपनी तीसरी बैठक मुंबई में संपन्न की और आगामी दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनाव को सामूहिक रूप से लड़ने का प्रस्ताव स्वीकार किया। मुंबई में हुई इस बैठक में यह घोषणा की गई कि बहुत जल्द ही सीट बंटवारे की प्रक्रिया पर बात की जाएगी और जल्द से जल्द अंतिम रूप दिया जाएगा। Rohit Sharma ऐसा करने वाले बने दुनिया के मात्र दूसरे बल्लेबाज। बीते दिन भारत और नेपाल के बीच हो रहे मैच में भारतीय टीम के कप्तान Rohit Sharma के द्वारा एक ऐसा कारनामा कर दिखाया गया जिससे उनके नाम एक बड़ा रिकॉर्ड दर्ज हो गया है, जो कि उनसे पहले पाकिस्तान के पूर्व दिग्गज ऑलराउंडर शाहिद अफरीदी के नाम पर दर्ज था। दरअसल बीते दिन हुए इस मैच में Rohit Sharma के द्वारा छह चौकों और पांच छक्कों की मदद से नाबाद चौहत्तर रन बनाए गए। वह अपनी इस पारी में उन्होंने पांच छक्के लगाते ही अपने नाम रिकॉर्ड दर्ज कर लिया। मालूम हो कि शाहिद अफरीदी के द्वारा अपने करियर में खेली गई वनडे पारियों में सत्ताईस बार चार या फिर उससे ज्यादा छक्के लगाए थे, जिसे अब Rohit Sharma के द्वारा तोड़ते हुए सत्ताईस पारियों में चार या उससे ज्यादा छक्के लगाए जा चुके हैं। बता दें कि इस रिकॉर्ड को इन दोनों बल्लेबाजों के अलावा और किसी के द्वारा नहीं छुआ गया है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, कमलेश शर्मा, सुशील कुमार मोदी, गोनर शर्मा, सरोज राम, धनंजय कुमार, सुरुचि कुमारी, नुन्नू गोलू कुमार, अर्जुन राम, जितेंद्र ठाकुर, राजकिशोर महतो, उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद अफजल मंसूरी, मोहम्मद सकीर हुसैन, संजीत कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, स्कूलों में छुट्टी को लेकर शिक्षा विभाग के द्वारा जो फैसला वापस लिया गया है उस पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।